चलिए इस वीडियो में हम कुछ एग्जाम्पल्स सॉल्व करते हैं exponents से रिलेटेड, ताकि हमारा जो exponents को ऑपरेट करने का जो फंडा है वो और अच्छे से क्लियर हो जाए। जैसे कि मान लीजिए मेरे पास है फोर की पावर नेगेटिव थ्री टाइम्स फोर की पावर फाइव और इन्हें मुझे आपस में मल्टीप्लाई करना है। तो मुझे पता है कि अगर मेरे बेस सेम हो तो मैं पावर्स को ऐड कर सकता हूँ, तो इसकी वैल्यू हो जाएगी फोर की power negative three plus of five, यानी कि फोर की पावर पॉजिटिव टू, ये इसकी वैल्यू आ जाएगी। और एक्चुअली में ये इतना सेंस क्यों बना रहा है, एक्चुअली में ऐसा क्यों हुआ, उसे भी एक बार देख लेते हैं। जैसे कि मुझे पता है कि अगर मेरे पास अगर मेरे पास कुछ ऐसा हो ए की पावर नेगेटिव बी, तो मुझे पता है कि ये ए रेसिप्रोकल में चला जाता है वन अपॉन ए, और ये पावर इस पर पॉजिटिव बन के आ जाता है, वन अपॉन ए की पावर बी हो जाता है। सेम फंडा हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। फोर की पावर नेगेटिव थ्री को, इस फोर की पावर नेगेटिव थ्री को मैं लिख सकता हूँ वन अपॉन फोर की पावर थ्री टाइम्स फोर की पावर फाइव, तो जो का तो है ही। इसको अगर मैं थोड़ा सा एक्सपैंड करके लिख दूँ तो ये है four times four times four times four times four divided by four times four times four. अब ऊपर नीचे एक दो तीन फोर नीचे हैं तो ऊपर मैं तीन फोर डिवाइड कर दूंगा और तीन फोर ऊपर नीचे से कैंसिल हो जाएंगे, तो मेरे पास आ जाएगा फोर टाइम्स फोर यानी कि फोर का स्क्वायर। तो ये एक्चुअली इसके पीछे हमने नॉर्मली सॉल्व करके भी देख लिया। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। मान लीजिए मेरे पास कुछ है ऐसा, मान लीजिए एक वेरिएबल है यहाँ पे ए की पावर, इसका हम डाल देते हैं माइनस फोर और इसको हम मल्टीप्लाई करते हैं ए की पावर टू के साथ। बेस सेम है तो हम इसका पावर्स को ऐड कर सकते हैं आराम से। तो ये हो जाएगा ए की power negative four plus two यानी कि ए की पावर नेगेटिव टू के बराबर। और एक्चुअली अगर हम देखना चाहें कि ऐसा क्यों आया तो उसके लिए फिर से हम सेम चीज़ करते हैं। इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, अब ए की पावर नेगेटिव फोर है, इसका मतलब हुआ ये है ए की पावर वन, अब सॉरी क्या बोल रहा हूँ मैं, ये है मेरा वन अपॉन ए की पावर फोर टाइम्स ए स्क्वायर, जिसकी वैल्यू हो जाएगी ए टाइम्स ए, ये हो गया a square divided by a times a times a times a. अब ऊपर नीचे आप दो बार ए से डिवाइड कीजिए तो दो ए ऊपर और नीचे से चले जाएंगे, हमारे पास आ जाएगा वन अपॉन ए टाइम्स ए यानी कि वन अपॉन ए स्क्वायर, जिसकी वैल्यू ए की पावर ए की पावर नेगेटिव टू के बराबर हो जाएगी, क्योंकि मुझे पता है कि वन अपॉन ए स्क्वायर क्या लिखा हुआ है, वन अपॉन ए स्क्वायर को मैं लिख सकता हूँ वन अपॉन ए का होल स्क्वायर, जिसको और अगर मैं थोड़ा सा तोड़ मड़ोड़ के लिखूँ तो ये हो जाएगा one upon a की पावर, यहाँ पे अगर मैं एक नेगेटिव लगाऊं, लेकिन ये तो पॉजिटिव है, तो मुझे इसको पॉजिटिव बनाने के लिए एक नेगेटिव और लगाना पड़ेगा, यानी कि ये नेगेटिव ऑफ नेगेटिव टू। अब अगर मुझे यहाँ से इस एक नेगेटिव को हटाना है तो मुझे इसका रेसिप्रोकल लेना पड़ेगा, यानी कि ये हो जाएगा ए की पावर, अब एक नेगेटिव हट गया, अंदर वाला सिर्फ यहाँ पे नंबर बचेगा माइनस टू माइनस टू, तो ये हो जाएगा ए की पावर माइनस टू के बराबर। और I think ये समझ में, I think अब ये लॉजिक समझ में आ रही होगी कि ऐसा क्यों हो रहा है। एक्चुअली देखा जाए तो ये रिवर्स प्रोसेस हो रहा है यहाँ पे। अगर मैं यहाँ से यहाँ जा सकता हूँ तो यहाँ से भी तो यहाँ जा सकता हूँ। अब आप उसे ऐसे समझ लीजिए या ऐसे समझ लीजिए, एक ही बात है। चलिए कुछ और एग्जाम्पल्स यहाँ पे करते हैं। जैसे कि मान लीजिए, मान लीजिए मेरे पास है कुछ यहाँ पे 12 to the power negative seven और इसको मैं डिवाइड कर देता हूँ 12 की पावर नेगेटिव फाइव से। अब इस सिचुएशन में मुझे पता है कि अगर बेस सेम है तो मैं पावर्स को सब्ट्रैक्ट कर सकता हूँ, तो ये हो जाएगा 12 to the power negative seven minus of ये डिनोमिनेटर का जो पावर है माइनस फाइव, यानी 12 की पावर नेगेटिव सेवन प्लस फाइव, यानी 12 की पावर माइनस टू के बराबर। अब चलिए देखते हैं कि ऐसा क्यों हुआ यहाँ पे। तो 12 की, तो इस एक्सप्रेशन को यहाँ पे जो है, इस एक्सप्रेशन को मैं लिख सकता हूँ यहाँ पे, ये कुछ ऐसा हो जाएगा, ये कुछ ऐसा यहाँ पे मैं इसको लिख सकता हूँ 12 की power negative seven times one upon twelve की पावर नेगेटिव फाइव, ठीक है। ये मेरा हो जाएगा 12 की पावर नेगेटिव सेवन टाइम्स, अब वन अपॉन ट्वेल्व के पावर नेगेटिव फाइव है तो ये हो जाएगा 12 की पावर फाइव के बराबर, क्योंकि ये चीज़ हमने यहाँ पे समझी थी। एक बार मैं फिर से आपको बता देता हूँ कि ऐसा क्यों हुआ। तो वन अपॉन ट्वेल्व की पावर नेगेटिव फाइव है, इसको मैं लिख सकता हूँ वन अपॉन ट्वेल्व होल की पावर नेगेटिव फाइव, क्योंकि वन की पावर आप कुछ भी ले लें तो वो तो सेम ही रहेगा, वन ही रहेगा। अब अगर यहाँ पे नेगेटिव फाइव है तो ये हो जाएगा वन अपॉन ट्वेल्व की पावर नेगेटिव एक्चुअली बाहर कर लेते हैं और फाइव अंदर कर लेते हैं, ठीक है। अभी भी कुछ चेंज नहीं हुआ। अब मुझे पता है कि यहाँ पे नेगेटिव पावर है तो मुझे इस बेस का रेसिप्रोकल लेना पड़ेगा, यानी कि ये हो जाएगा ट्वेल्व, और जिस वजह से ये नेगेटिव साइन हट गया, ट्वेल्व की पावर फाइव। तो वही चीज़ हमने यहाँ पे डायरेक्टली कर दी। बस अब मेरा बेस सेम है तो मैं इन पावर्स को ऐड कर दूंगा, तो ये हो जाएगा ट्वेल्व की power negative seven plus five, यानी ट्वेल्व की पावर नेगेटिव टू, जो कि हमारा यहाँ पे आया था। कुछ और एग्जाम्पल्स यहाँ करते हैं, चलिए कुछ और एग्जाम्पल्स यहाँ देखिए। जैसे कि मान लीजिए मेरे पास है कुछ x की पावर नेगेटिव ट्वेंटी और इसको मैं डिवाइड कर रहा हूँ मान लीजिए कुछ x की पावर फाइव के साथ। तो ऐसे सिचुएशन में चूंकि बेस सेम है तो मैं पावर्स को सब्ट्रैक्ट कर दूंगा फिर से, तो मेरे पास आ जाएगा x की power negative two minus five, negative two नहीं, क्या क्या बोल रहा हूँ, नेगेटिव ट्वेंटी माइनस फाइव, ठीक है। तो ये हो जाएगा x की पावर नेगेटिव ट्वेंटी फाइव के बराबर, जिसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं वन अपॉन एक्स की पावर ट्वेंटी फाइव। और देखा जाए तो इसके पीछे लॉजिक क्या है, तो इसको मैं यहाँ पे, इसको मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ, ये कोई हो जाएगा मेरा x की power negative twenty times one upon x की पावर फाइव, यानी कि x की पावर नेगेटिव ट्वेंटी टाइम्स, अब ये है वन अपॉन एक्स की पावर फाइव, तो ये हो जाएगा x की पावर नेगेटिव फाइव के बराबर, ठीक है। और इसकी वैल्यू फिर चूंकि बेस सेम है तो पावर ऐड हो गए, तो ये हो जाएगा x की पावर नेगेटिव ट्वेंटी फाइव, जिसकी वैल्यू फिर से वन अपॉन एक्स की पावर ट्वेंटी फाइव के बराबर यहाँ पे आ जाएगी।